हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास नाइन्थ की हिंदी की वर्कशीट नंबर 58। डेट है आपकी 20 November 2020। आज की वर्कशीट में आपका टॉपिक दिया गया है अनुच्छेद लेखन का, जिसमें कि आपका टॉपिक है हमारे घरों में या आसपास पिछले दिनों बहुत से त्यौहार और पर्व मनाए गए। इन्हें मनाने के दौरान हमारे आसपास का वातावरण और अधिक दूषित हो जाता है। तो पिछले दिनों आपने जो फेस्टिवल सेलिब्रेट किया उसके वजह से जो आपका वातावरण दूषित हुआ है उसको ही ध्यान में रख के हमें आज एक अनुच्छेद लेखन लिखना है, ठीक है। तो पिछले दिनों हमने दिवाली मनाई थी, तो दिवाली की वजह से कैसे आपके आसपास का वातावरण जो है वो दूषित हुआ है, उसके क्या कारण है, इसी के बारे में आपको सोच विचार कर उसका शीर्षक देकर हमें एक अनुच्छेद लिखना है। आप अनुच्छेद लेखन के लिए बताए गए उपयुक्त बिंदुओं को आधार बना सकते हैं और संकेत के लिए नीचे कुछ तस्वीरें भी दी जा रही हैं। तो यहाँ जो तस्वीरें दी गई हैं आपकी नीचे कि जैसे देखिए धुआं ही धुआं है, पटाखे जलाए जा रहे हैं, फिर पटाखे किस तरह से आ, मतलब हमारी भूमि को ख़राब कर रहे हैं, उसके अलावा कितना शोर हो रहा है, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें एक अनुच्छेद लिखना है। तो स्टार्ट करते हैं। आज के अनुच्छेद का आपका टॉपिक है प्रदूषण और त्यौहार। आज जिस और भी नज़र दौड़ाएं चारों ओर प्रदूषण का आलम ही नज़र आता है। कुछ दशक पूर्व तक यह इतनी गंभीर समस्या नहीं थी, मगर औद्योगिक प्रगति के नाम पर हमारी हवा, जल तथा भूमि में अब पूरी तरह जहर घुल चुका है। प्राकृतिक संसाधनों के अति दोहन तथा तेजी से हो रही वनों की कटाई के चलते प्रदूषण एक भयंकर समस्या बनकर उभरा है। इसके अतिरिक्त दिवाली, जिसे भारत भर में लोग हर्षोल्लास से मनाते हैं, इस अवसर पर बड़ी मात्रा में पटाखे जलाए जाते हैं। तो प्रदूषण, अगर हम आज चारों तरफ देखें तो प्रदूषण ही प्रदूषण फैला हुआ है। इतनी तेज़ी से हमारी इंडस्ट्री बढ़ रही है कि उसकी वजह से हवा, जल, भूमि पूरी तरह जहर से घुल चुकी है। प्राकृतिक संसाधनों का इतना ज़्यादा दोहन होता है, हमारे वनों की इतनी ज़्यादा कटाई होती है कि इसकी वजह से प्रदूषण एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुका है। इसके अलावा दिवाली जैसे फेस्टिवल जिसमें बड़ी मात्रा में पटाखे जलाए जाते हैं, उससे कई तरह की बीमारियां होती है, कई तरह के हमारे वायु प्रदूषण होते हैं। दिवाली या अन्य पर्वों पर पटाखे जलाने से उसमें से निकलने वाली हानिकारक गैस तथा हवा में घुले महीन कण स्वास्थ्य के लिए बेहद हानिकारक होते हैं। तो जो हम पटाखे जलाते हैं उससे जो भी हानिकारक गैस निकलती है वो हमारी हवा को बहुत ज़्यादा दूषित करती है। इसके अलावा इससे पशु पक्षियों को भी बहुत नुकसान पहुंचता है। पटाखे अपने साथ वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण भी लाते हैं जो बहुत हानिकारक हो सकता है। तो पटाखों को जलाने से हमें वायु प्रदूषण का भी सामना करना पड़ता है, दूसरा ध्वनि प्रदूषण, क्योंकि इसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ होती है।
वायु प्रदूषण, दिवाली के त्योहारों के दौरान वायु प्रदूषण का स्तर काफ़ी बढ़ जाता है। पटाखों के जलने के कारण निकलने वाले धुएँ के कारण वायु काफ़ी प्रदूषित हो जाती है। तो जब हम पटाखे जलाते हैं तो उससे जो धुआँ निकलता है, आप देखते हो कि कितना ज़्यादा वो दूषित कर देता है और अगले कई दिनों तक वो हमारे वायु में मौजूद रहता है, जिससे लोगों को सांस लेने में भी काफ़ी परेशानी होती है। भारी मात्रा में पटाखों को जलाने का यह प्रभाव दिवाली के कई दिनों तक बना रहता है और जो ये मतलब इतनी दूषित हवा होती है उसमें जब हम सांस लेते हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम आती है और कई दिनों तक दिवाली के बाद भी कई दिनों तक ये आ, मतलब बना ही रहता है। पूरा अगले दिन ऐसा कोहरा कोहरा सा लगता है दिवाली के अगले दिन तक, ठीक है। वो कोहरा नहीं बल्कि प्रदूषण ही होता है, जिसके कारण कई सारी बीमारियाँ उत्पन्न होती है और इसके कारण फेफड़े भी बहुत अधिक संक्रमण होते हैं और इससे हमारे फेफड़ों को भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। उसके बाद है आपका कि ध्वनि प्रदूषण भी इससे फैलता है। पटाखे की बैंग्स और बूम जो हमें बहुत पसंद है, पटाखे जब फटते हैं तो उसकी जो आवाज़ होती है जो हमको बहुत अच्छे लगते हैं, वास्तव में हमारी सुनवाई के लिए बहुत हानिकारक है, यानी सुनने के लिए वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए हानिकारक है। शोर का उच्चतम स्तर जिसे मानव कान क्षति के बिना सहन कर सकता है वह पचहत्तर डेसिबल है, सेवेंटी फाइव है, ठीक है। पटाखों का औसत शोर स्तर 125 डेसिबल होता है। सोच लीजिए कितना डिफरेंस है, हमारा कान कितना सह सकता है 75 और पटाखों का औसत शोर अगर हम देखें तो 125 होता है। परिणाम स्वरूप पटाखे हर जगह फटने के दिनों में या उसके बाद खो जाने या क्षतिग्रस्त होने के बहुत सारे मामले होते हैं। तो कई बार मतलब कान खराब होने के भी बहुत सारे केसेस सुनने को मिलते हैं, ठीक है। भू और इसकी वजह से, पटाखों की वजह से ना ही सिर्फ हमारा वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण होता है बल्कि भूमि प्रदूषण भी बहुत ज़्यादा होता है। जले हुए पटाखों के बचे हुए टुकड़ों के कारण भूमि प्रदूषण की समस्या भी उत्पन्न होती है और इन्हें साफ़ करने में कई दिन समय लगता है। तो पटाखे जला जला के जो ऐसी हम छोड़ देते हैं तो उसको साफ़ करने में भी बहुत टाइम लगता है। और इनमें से कई टुकड़े नॉन बायोडिकल होते हैं, यानी ये मतलब फिर उसमें भूमि में मिल भी नहीं पाते हैं और इसीलिए इनका निस्सारण करना इतना आसान नहीं होता और समय ठहरने के साथ ही यह और भी जहरीले होते जाते हैं और भूमि प्रदूषण की मात्रा में वृद्धि करते हैं। तो ठीक है, आ, मतलब उसी के अंदर वो आ, उसके अंदर मिलते भी नहीं है भूमि के अंदर, उससे क्या होता है कि भूमि प्रदूषण भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से होता है। तो जो पटाखे होते हैं हमारे वो वायु के लिए तो हानिकारक होते ही हैं, जल सॉरी ध्वनि के लिए भी हमारे हानिकारक होते हैं, इसके अलावा भूमि के लिए भी हमारे बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं। जो हम पटाखे जला के इधर उधर फेंक देते हैं, उसकी जो शोर हमको बड़ी अच्छी लगती है, उससे हमारे कान को कितना प्रॉब्लम होता है, हमारी धरती को कितना प्रॉब्लम होता है, ठीक है।
और अंत में आपका निष्कर्ष दिया गया है कि हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारे द्वारा किए जाने वाले यह छोटे छोटे कार्य वैश्विक चिंता का कारण बन गए हैं, ठीक है। वैसे छोटी छोटी की एक पटाखा जलाने से क्या होता है, दो पटाखा जलाने से क्या होता है, लेकिन ये छोटी छोटी चीज़ें ही वैश्विक चिंता का प्रॉब्लम बन गई है पूरे विश्व के लिए। उनके द्वारा ग्लोबल वार्मिंग में बहुत अधिक वृद्धि देखने को मिल रही है और इसकी वजह से हमारी ग्लोबल वार्मिंग भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, क्योंकि प्रदूषण इतना फैल रहा है, जो कि आज के समय में पर्यावरण के लिए सबसे बड़ी चिंता का कारण है। इसीलिए हमें स्वयं अपनी बुद्धिमत्ता और विवेक का इस्तेमाल करते हुए पटाखों के उपयोग को बंद कर देना चाहिए। हमें नहीं इस्तेमाल करने चाहिए, क्योंकि फेस्टिवल दीपों का त्यौहार होता है, ठीक है, मतलब मस्ती करने का त्यौहार होता है, इस तरह से प्रदूषण फैलाने का नहीं। तो हमें थोड़ा सा अपना माइंड यूज़ करना चाहिए एक अच्छे बच्चों की तरह। कभी भी हमें इतने ज़्यादा बुरे पटाखे नहीं जलाने चाहिए, ठीक है। ओके।